हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Chana sag की recipe. तो मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में ले लिया है तेल। तो तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाए उस पर मैंने बारीक कटा लहसुन और हरी मिर्च, इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो जब इधर तड़का हमारा अच्छे से भुन जाए ना, उसके बाद ही हम इसमें ऐड करेंगे साग। तो अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ साग। बहुत सिंपल सी रेसिपी, कोई भी मसाला इस पर नहीं डलता है, बट इसे रोटी के साथ खाएं इतना ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कि आ, साग किस किस को पसंद है। तो मैंने यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से स्लो आंच पे भून लेंगे। तो देखिए हमारा जो साग है अच्छे से भुन गया है। तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और सिंपल सी रेसिपी है। तो इधर हमारा साग अच्छे से भुन गया है। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि अभी इसमें तो मेन इंग्रेडिएंट्स मैंने अभी ऐड ही नहीं किया है। तो चलिए अभी मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ टमाटर। टमाटर का मैं थोड़ा सा ज़्यादा इस्तेमाल कर रही हूँ। इसे भी ढक करके अच्छे से पका लेंगे। तो जब टमाटर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए ना, उसके बाद तो इधर हमारी सब्ज़ी अच्छे से भुन गई है, पानी भी अच्छा से सूख गया है इसका। तो अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी इसमें पेस्ट। तो पेस्ट में मैंने थोड़े से चावल भिगाए थे, वो मैं इसमें ऐड की हूँ, और थोड़ा सा अदरक, हरी मिर्च, लहसुन, इन सभी को मैंने अच्छे से एक पेस्ट बना लिया है। अब इसे थोड़ा-थोड़ा ही डालेंगे, एक साथ ही आपको नहीं डालना है, और इसे चलाते हुए अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है। तो ये पेस्ट आपको ज़रूर से ऐड करना है। तो मिला देंगे सारी चीज़ों को। तो इधर हमारी Chana साग बनके हो गई है तैयार। और अगर आज की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।